कल वाले मैच के अंदर किसने हज़ार जीते, किसने लाख जीते और किसने करोड़ जीते। करोड़ तो मुझे लगता नहीं है कोई जीता होगा, क्योंकि मैं खुद ही लाखों में जीतता हूँ और इन्वेस्टमेंट करोड़ के लायक मेरा भी था नहीं, ठीक है। मज़ा आ रहा है भाई, लिटरली बता रहा हूँ कि अभी तक के जितने भी मैचेस मैंने हाई इन्वेस्टमेंट आपको बोले, एक मैच में मैंने आपको हराया नहीं। चाहे वो वुमेन्स आईपीएल का मैच हो, चाहे वो बांग्लादेश श्रीलंका का मैच हो, चाहे वो ट्राई सीरीज हो, चाहे वो पीएसएल हो, हर मैच में मैं आप लोगों को लगातार विन करवा रहा हूं। अब उदाहरण के लिए अभी एक मैच फिनिश हुआ है वुमेन्स आईपीएल का। हालांकि इस वीडियो में हम जो बात करेंगे ना, वो मुंबई इंडियंस और यूपी वॉरियर्स के बीच जो ये मैच होगा इसके बारे में बात करेंगे कि इस वाले मैच में हमें कौन से प्लेयर लेने हैं जो हमें विन करवाएं। लेकिन उससे पहले जो बंदे ऐसे हैं जो मेरी चैनल की वीडियो को देख रहे हैं, उनको ये तो पता होना चाहिए ना कि जिसकी वो वीडियो देख रहे हैं वो विन भी करवाता है या नहीं करवाता, या खुद भी विन करता है या नहीं करता। तभी तो आप मुझे फॉलो करोगे ना, तभी तो आप मेरी टीम लगाओगे। तो भाई अभी तक जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं ना, वो लोग ही बता देंगे आपको कि उन लोगों ने कितना विन किया है। फिर मैं आपको मेरा तो बताऊंगा ही। तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है उन लोगों से जिन्होंने कल वाले मैचेस में विनिंग की, कमेंट करके बताना किसने कितना विन किया। और अगर मैं अपनी बात करता हूं तो मैं अगर अपनी बात करूंगा तो पिछले मैच के अंदर जो वुमेन्स आईपीएल का जस्ट फिनिश हुआ है, मैं मैच ही देख रहा था, मैच फिनिश हुआ, रिजल्ट आपको सेंड किया और वीडियो बना रहा हूं। इस मैच में मैंने कम से कम 20 लाख रुपए से ज़्यादा, मुझे लगभग कंफर्म है कि मैं जीतूंगा, और कितना भी आएगा मैं आपको शेयर करूंगा। मैं आपको शेयर करता हूं सेम टीम से जो मैंने आप लोगों को दी थी यूट्यूब के अंदर, कोई चेंज था नहीं। अगर कोई चेंज होता मैं आपको बता देता। जैसे बांग्लादेश और श्रीलंका वाले मैच में मैंने विन किए थे 35 लाख रुपए, मैंने चेंजेस किए, मैंने आपको टेलीग्राम पे भी बताए, और मैं आप लोगों को इन्वेस्टमेंट भी बताता हूं कि कब करना है, कितना करना है, कौन ट्रम्प कार्ड है, ये ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताता है। लोग आएंगे, वीडियो बना देंगे, विन भी कराएंगे, हराएंगे भी, लेकिन मेरा काम है आपको वो चीज़ें बताना जो मैं खुद अप्लाई करता हूँ। जैसे कोई मैच ऐसा है जिसमें ग्रैंड लीग खेलनी है तो मैं आपको स्मॉल लीग का मना ही कर देता हूं कि नहीं खेलनी है। किसी मैच में स्मॉल लीग में हाई इन्वेस्टमेंट करना है तो मैं आपको पहले उसका रीज़न बताता हूं कि इसीलिए हाई इन्वेस्टमेंट करना है क्योंकि हमारे लिए ये ट्रम्प कार्ड है, या इसकी पहले बॉलिंग आई तो हमें हाई इन्वेस्ट करना है। किसी में नहीं खेलना है तो वो भी मैं आपको बताता हूं कि इस मैच में नहीं खेलना है। तो अगर आप एक ऐसे यूजर हो जो फैंटेसी में प्रॉफिट चाहते हो तो सबसे पहले मैं आपको एक ही बात बोलूंगा कि पहला आपका काम है चैनल को सब्सक्राइब करना। कंटिन्यू 10 दिन तक फॉलो करके देख लो, आपको अगर प्रॉफिट ना हो तो आप जहां पे जाना चाहो वहां जा सकते हो। और जो लोग जुड़े हुए उन सभी को मालूम ही होगा कि क्या हम लोग प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं।
हालांकि ये वाली वीडियो इस मैच के ऊपर है, लेकिन मैं आपको ये चीज़ बताऊं तो सही ना, जो लोग पहली बार आए हैं कि उन वो किस चैनल पे आए हैं। अब जैसे ये मुंबई की टीम और यूपी की टीम का मैच है, अब कोई ऐसा बंदा होगा नहीं जो इस मैच में हारना चाहेगा। और मैं जो इस वीडियो में आपको बताऊंगा ना, वो यही बताऊंगा कि इस मैच में आपको कौन से प्लेयर ऐसे लेने हैं जो आपकी टीम को अलग कर देंगे, कितना आपको इन्वेस्टमेंट करना है और आपका ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन सी प्लेयर रहने वाली है। तो वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन बहुत काम की वीडियो है, ध्यान से देखना वीडियो को। और जो लोग ऐसे हैं जो पहली बार इस चैनल पे आए हैं, तो सबसे पहले तो मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली वीडियोस उनको मिले। वीडियो को लाइक भी कर देना, ये लाइक्स की कमी नहीं होनी चाहिए। कल भी जो है शायद 1700-1800 के समथिंग लाइक्स आए थे, लाखों रुपए में तो विन कर रहे हो यार, तो लाइक भी कर देना। और जो लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो मेरे भाई देखिए, इस मैच की फाइनल जो टीम होगी ना, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाली है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। तो तुरंत जाओ और टेलीग्राम को ज्वाइन करो। देखिए वीडियो में जो मैं आपको टीम दूंगा ना, अगर मेरी टीम में कोई चेंज नहीं होता है तो उस केस में तो वीडियो वाली टीम फाइनल है, लेकिन अगर मेरी टीम में चेंजेस होते हैं तो मैं आप लोगों को वो टेलीग्राम पे दूंगा। उसके अलावा जो भी मैच से रिलेटेड अपडेट्स हैं कि कौन सी टीम बैटिंग कर रही है, उनका बैटिंग ऑर्डर क्या है, ये जो भी अपडेट्स होते हैं वो भी मैं आपको यहीं पे देने वाला हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर लेना, और कमेंट बॉक्स में भी लिंक है। और वहीं नहीं, आपको ये भी बताना चाहूँगा, अगर आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखते हो तो आप सबके लिए इस वीडियो में 5000 का फ्री गिव अवे भी है, जो कि क्यूशन गिव अवे होगा। वहीं पे एक और गिव अवे ईयरबड्स का, ये भी आप बिल्कुल फ्री में जीत सकते हो। यहाँ तक कि मैं ये भी बता दूं, जो बंदे ऐसे हैं जिन्होंने इस वीडियो पे पहला, दूसरा, तीसरा लाइक और कमेंट किया, वो फ्री में कैश गिव अवे जीत चुके हैं। डब्ल्यूपीएल की हर वीडियो में ये गिव अवे है, तो सब्सक्राइब जिसने भी नहीं किया है वो कर ले, ताकि एक तो आने वाली वीडियोस मिले, और फिक्स 7 बजे most of the time WPL की वीडियो आती है, तो वो आप लोग अगर तैयार रहोगे तो आप लोग फ्री गिव अवे भी विन करोगे। Now guys, अब हम बात करते हैं इस मैच की सबसे पहले और दोनों टीमों की मेन चीज़ों के बारे में। देखिए आप सबको मालूम है कि एमआई की जो टीम है, इनका जब भी मैच होता है ना, तो आपको टीम बनाने में नहीं बल्कि कैप्टन वाइस कैप्टन को लेके ही कंफ्यूजन होती है। टीम तो बाद में बनेगी, आप कैप्टन वाइस कैप्टन में भी कंफ्यूज हो जाओगे कि यार मैं बनाऊं तो किसको बनाऊं। और यूपी वॉरियर्स से इनका मैच है, जहां पे ग्रास एरिस, चमारी अट्टापट्टू, शॉफी इक्लेस्टन, तीन तो ऐसी ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन की जो आपको कंफ्यूज कर देगी कि यार इस मैच में हम क्या करें, किसको कैप्टन बनाए, किसको वाइस कैप्टन बनाए। तो जब ऐसे मैचेस होना तो सबसे पहले एक काम किया करो, और वो काम होता है इन्वेस्टमेंट कम।
देखिए, जब अच्छे मैचेस आते हैं मैं आपको बताता हूं कि इस मैच में मैं खेलूंगा और इन्वेस्टमेंट भी करूंगा, लेकिन ये वाला मैच ऐसा मैच है जिसमें मेरा इन्वेस्टमेंट लगभग ना के बराबर होगा। मैं ट्राई करूंगा इस वाले मैच में आप लोगों को वो ग्रैंड लीग की टीम दूं जो थोड़ी रिस्की होगी। अगर आप एक ऐसे बंदे हो जो थोड़ा सब्र से खेल सकते हो, जिनमें पैशन से कि चलो कोई बात नहीं, हर दिन तो कोई करोड़पति बनने वाला नहीं है और ना ही आप लोग हर दिन जीत सकते हो, मैं गारंटी देता हूं इस चीज़ की। तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, थोड़ा सब्र रखो, इस वाले मैच को आप स्किप कर देना स्मॉल लीग के लिए और ट्राई करना कि ग्रैंड लीग पे पूरा फोकस हो। और वीडियो में मैं आपको हर वो चीज़ बताऊंगा जो ग्रैंड लीग में काम आएगी। तो यानी कि एक चीज़ तो क्लियर हो ही गई कि स्मॉल लीग के लिए मैच अच्छा नहीं है और उसका रीज़न है कि आपकी टीम नहीं बनेगी। आप खुद जाओ, एक काम करो, वीडियो को पॉज करो, जाओ ड्रीम इलेवन पे टीम बनाओ। टीम 11 प्लेयर की तो बना लोगे, लेकिन सबसे बड़ी कंफ्यूजन होगी कैप्टन वाइस कैप्टन को लेके। और जब ऐसे मैचेस हो ना जहां कैप्टन वाइस कैप्टन को लेके कंफ्यूज हो, आप आराम से उस मैच को स्किप कर दिया करो। और सेवन फोर में तो ये मैच खेलना ही नहीं है, एक बार के लिए टेन वन यानी कि ड्रीम इलेवन पे फिर भी चलेगा, खेल सकते हो, फिर भी इन्वेस्ट कम करना। सेवन फोर वाले तो भूल जाना कि इस मैच में इन्वेस्टमेंट भी करना है, ठीक है, वहां तो टीम ही नहीं बनेगी, हंड्रेड परसेंट आप कंफ्यूज होंगे और हंड्रेड परसेंट बेकारी टीम बनेगी। तो टेन वन के लिए फिर भी एक बार के लिए ऑप्शन है कि खेल सकते हो, लेकिन सेवन फोर वाले इस मैच को टोटली स्किप कर देना। बाकी उसके अलावा देखिए लाइव मैच आएगा जियो सिनेमा पे और वेन्यू रहेगा अरुण जेटली स्टेडियम, जहां पे कल दिल्ली वाला जो मैच था, वैसे तो आज ही फिनिश हुआ है, मैं रात को वीडियो बना रहा हूँ, बहुत ही अच्छी बैटिंग हुई है स्पेशली फर्स्ट इनिंग के अंदर, और टोटली ऐसा विकेट है जहां बैटिंग बहुत ही अच्छी हो रही है, चाहे वो कल वाला मैच देख लो, परसों वाला मैच देख लो और उससे पहले वाला मैच देख लो जो दिल्ली और मुंबई के बीच हुआ था। दिल्ली मुंबई में भी कितनी अच्छी बैटिंग हुई थी। तो मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूंगा, आप सबसे पहले जो टीम बना रहे हो ना वो कैसी बनाओगे, एक बैटिंग को अच्छी खासी हेल्प हो उस बेस पे बनाना। जैसे अगर कोई प्लेयर कैप्टनसी में आपको कंफ्यूजन हो रही हो तो कैप्टनसी के लिए अच्छी ऑप्शन कौन हो गई, नेट्सी और ब्रंट, हेली मैथ्यूज, चमारी अटापटू, ये ऑप्शंस की सबसे नंबर वन चॉइसेस हैं। ग्रास एरीज भी अच्छी चॉइस है, तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए, ठीक है। बाकी उसके अलावा देखिए बारिश के कोई चांस है नहीं। अभी जो मैच फिनिश हुआ है वो तो मैंने देखिए लिखा नहीं है, तो मैं डायरेक्टली चलता हूँ प्लेइंग इलेवन पे। बाकी देखिए बैलेंस में थोड़ा बैटिंग अच्छी होनी चाहिए, मतलब बैलेंस विकेट भी दो टाइप के होते हैं, एक बॉलर्स के फेवर में जो टीम होती है वो और एक बैट्समैन के फेवर में। तो बैटिंग अच्छी होगी, toss winner team most likely bowling लेनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे चेजिंग आसानी से होती है। हालांकि पिछले मैच में क्या हुआ था, जो रन थे ना वो ज़्यादा बन गए थे गुजरात की टीम के, और ऑब्वियस सी बात है प्रेशर सिचुएशन में विकेट जाते ही जाते हैं। उस कंडीशन में बेंगलोर की टीम हारी, और हारी भी शायद 20 या 25 रन से थी, और वो भी इस कंडीशन में हारी। उनके मेन प्लेयर टोटली फ्लॉप हो गए थे, Mandhana flop, Ellyse Perry flop, Sophie Devine flop, जो तीन सबसे धाकड़ प्लेयर है वो फ्लॉप हो गई थी और यही रीजन से वो हारी थी। ओवरऑल जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी, स्पेशली अगर मुंबई ने बॉलिंग कर ली तो लगभग फिक्स है कि ये टीम मोस्टली मैच जीतेगी अगर पहले बॉलिंग कर ली तो, और बैटिंग करती है तो भी मुंबई तो विनिंग के चांस रखती है, लेकिन पहली बॉलिंग पे हाई चांसेस हो जाएंगे। प्लेइंग इलेवन की अगर मैं बात करता हूं तो देखिए यूपी वॉरियर्स की तरफ से सेम लाइनअप होनी चाहिए, जिसमें एलिसा हेली केपी नवगिरी के साथ ओपन करेंगी, चमारी अट्टापट्टू वन डाउन, फिर Grace Harris, Shweta Sehrawat, Deepti Sharma, Poonam Khemar, Sophie Ecclestone, Anjali Sarvani, सीमा ठाकुर, साइमा ठाकुर और राजेश्वरी गायकवाड़। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है टीम की बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। बाकी उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ लेफ्टी राइटी की, तो लेफ्टी राइटी में देखिए एक तो Chamari Athapaththu left handed batsman है और एक दीप्ति शर्मा। तो ऑफ स्पिनर वहां से हेली मैथ्यूज जो है ना, वो जब तक ये चमारी अट्टापट्टू और दीप्ति शर्मा खेलती रहेंगी तब तक, मतलब अगर उनके ओवर बचे हुए हैं तो वो करेंगी, ये ध्यान रख के चलना। मेन बॉलर अगर आप देखोगे तो Chamari Athapaththu, Grace Harris, Sophie Ecclestone, Rajeshwari Gayakwad और दीप्ति शर्मा। ये मतलब देखिए मेन बॉलर में छह इनके, छह में कौन कौन, एक दो तीन चार पाँच और ये छह। साइमा और पूनम के काफ़ी कम चांसेस है कि वो बॉलिंग करेगी, और अगर करेगी ना तो वो एक्सपेरिमेंटल मोड होगा, ठीक है। पावर प्ले और डेथ की अगर मैं बात करता हूं तो Grace Harris most likely Anjali Sarvani के साथ पावर प्ले में आएंगी और डेथ ओवर्स में, और देखिए ग्रास हैरिस के हाई चांसेस भी है क्योंकि यास्तिका भाटिया लेफ्ट हैंडेड ओपनिंग करेगी, तो हैरिस या चमारी अट्टापट्टू पावर प्ले में बॉलिंग कंफर्म करेंगी। डेथ में दीप्ति इक्लेस्टन और अंजलि सरवानी आने वाली है। बाकी उसके अलावा अब यहाँ से हम देखते हैं प्लेयरों का स्टेट्स, प्लेयरों की रिसेंट इनिंग और प्लेयरों का इस वेन्यू का परफॉर्मेंस। देखिए एलिसा हेली की अगर मैं बात करता हूँ, एलिसा हेली एक बहुत अच्छी प्लेयर है और विकेट कीपिंग का भी इनके पास बैकअप रहेगा, तो टीम में आप इनको जरूर इंक्लूड करना। इनका रिकॉर्ड वर्सेस में ठीक ठाक है और वेन्यू पे भी ठीक ठाक है। केपी नवगिरे की अगर मैं बात करता हूँ, 57 रन की इनिंग इन्होंने एमआई के अगेंस्ट खेली हुई है इसी सीजन में। 39 और 14 ये इनका रिसेंट के तीन मैचेस मतलब जो इस टीम के अगेंस्ट खेले वो परफॉर्मेंस है। वेन्यू पे इनका पहला मैच होगा, अट्टापट्टू पहला मैच खेलेंगे एमआई के अगेंस्ट। इस वेन्यू पे दो मैच है और दोनों में अच्छा इनका परफॉर्मेंस है। हैरिस ने एक मैच खेला हुआ है, वेन्यू पे इन तीनों प्लेयरों का नीचे जो खेलेंगे वो पहला मैच होगा। हैरिस ने एक मैच में अड़तीस रन और एक विकेट लिए थे। दीप्ति शर्मा जिन्होंने मतलब अगर परफॉर्मेंस की बात करता हूँ एवरेज सी रही है, श्वेता का कोई काम है नहीं स्मॉल लीग वगैरह में। साइमा, पूनम और Ecclestone, Ecclestone must needed player होंगी। राजेश्वरी गायकवाड़ को टीम में आप तब लेना जब टीम ये यूपी की पहले बैटिंग करे, क्योंकि अगर यूपी की टीम बैटिंग करके अच्छा खासा स्कोर कर देती है तो उस कंडीशन में क्या है, ये विकेट निकाल लेगी प्रेशर में। हालांकि पहली बॉलिंग पे भी अच्छी प्ले रही है, लेकिन फर्स्ट बैटिंग पे ज़्यादा बेटर होगी और स्पेशली ग्रैंड लीग में ही अच्छी होगी ये, स्मॉल लीग में स्पेशली जहां टेन वन की टीम बन रही है वहाँ तो इनका कोई काम ही नहीं है, क्योंकि टेन वन में तो अच्छे प्लेयर अवेलेबल पहले से ही है। जहाँ सेवन फोर में तीन बॉलर चाहिए वहाँ इनका नाम जरूर मैं ले सकता हूँ। बाकी इनके बेंच के प्लेयर है जिसमें चांसेस काफ़ी कम है कि कोई भी प्लेयर खेलने वाली है। स्कोर कार्ड की तरफ चलते हैं तो पिछले मैच में दीप्ति और पूनम खेमार और एलिसा हेली ये तीन प्लेयर टीम की सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाली प्लेयर थी। दीप्ति, अंजलि और सोफी एक्लेस्टन ने तीनों ने बॉलिंग करके विकेट निकाले थे। Now guys अब हम चलते हैं सेकंड टीम की तरफ जो कि रहने वाली है मुंबई इंडियंस की टीम, जो काफ़ी सॉलिड टीम है कंपैरिजन टू यूपी वॉरियर्स। हालांकि पिछला मैच ये दिल्ली की टीम से हार के आ रहे हैं, बट स्टिल ये टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यूपी वॉरियर्स के कंपेयर में। यासिका और हेली मैथ्यूज ओपन करेंगी, नेट सी और ब्रंट वन डाउन आएंगी, फिर हरमनप्रीत कौर है, अमेलिया कर, पूजा वास्त्राकर, अमनजोत कौर, संजीवन संजना, हुमेरा काजी, साइका इशाक और शबनम इस्माइल। शबनम इस्माइल ने पिछले मैच में हिस्ट्री क्रिएट की थी वुमेन्स क्रिकेट की सबसे ज़्यादा तेज बॉल फेंकने के अंदर, और ये वैसे भी सबसे ज़्यादा इस स्पीड में यही फेंकती है, इनके अलावा कोई है भी नहीं, ठीक है। बट एक रिकॉर्ड क्रिएट हुआ था। देखिए ये लाइनअप हो गई। अगर इनके बॉलिंग अटैक की मैं बात करता हूँ तो बॉलिंग अटैक में मेन बॉलर में एक, ठीक है, उसके अलावा दो, तीन, ठीक है, चार, पाँच और छः, ये छः प्लेयर जिन पे मैंने टिक लगाया, मार्क लगाया, ये इनकी मेन बॉलर्स हैं। उसके अलावा देखोगे ना तो काफ़ी कम चांस है कि कोई भी अनदर प्लेयर बॉलिंग करने आएंगे, ठीक है। स्मॉल लीग के मस्ट नीडेड प्लेयरों में नीचे के देखिए स्टार्टिंग के छह प्लेयर तो ये है, पूजा केवल तब जब पहले बॉलिंग आए, उसके अलावा एक शबनम इस्माइल, सात प्लेयर यहाँ से मस्ट नीडेड है। साइका इशाक को ट्राई कर सकते हो जब मुंबई की टीम आप उम्मीद लगा रहे हो कि वन साइडेड जीतेगी, ठीक है। बाकी उसके अलावा बेंच के इनके ये प्लेयर है, नेट सीवर ब्रंट, साइका इशाक और शबनम इस्माइल पावर प्ले के अंदर आने वाली है। अब देखिए इजी वोंग तो खेलेगी नहीं, खेलती तो ये भी डेथ में आती, लेकिन अभी जो है ना डेथ ओवर्स में अमेलिया कर और पूजा वस्त्राकर के ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। बाकी अब यहाँ से देखते हैं प्लेयरों का परफॉर्मेंस और प्लेयरों की रिसेंट की इनिंग्स। देखिए वर्सेस में रिसेंट की इनिंग में आप अगर आप देखोगे ना तो यासिका का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है, और टेन वन में यासिका को आप टीम में भी लेना क्योंकि यहाँ पे ये विकेट कीपिंग भी करेगी और ओपनर प्लेयर है और इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। Hayley Matthews must needed player, अगर इनका रिकॉर्ड वेन्यू का देखोगे वो भी इनका अच्छा है, एक मैच खेला हुआ भी है और इनका अगेंस्ट का भी रिकॉर्ड अच्छा है। उसके अलावा नेट सी और ब्रंट है, इनका शानदार परफॉर्मेंस है टीम के अगेंस्ट तो, और वेन्यू पे इन्होंने दो मैच खेले जिसमें बैटिंग से फ्लॉप और दो विकेट है दो मैच में। हरमनप्रीत कौर तीन मैच खेली हुए वर्सेस में ठीक ठाक रिकॉर्ड है, वेन्यू पे दो मैच में फ्लॉप रही है। अमेलिया कर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर और स्पेशली पहली बॉलिंग अगर इनकी आती है ना तो ये आने वाली है डेथ ओवर्स में, और डेथ ओवर्स के अंदर आपको पता है विकेट मिलते ही है, तो कैप्टनसी के लिए एक बहुत अच्छी चॉइस होंगी। फिर पूजा वास्त्राकर है, सिर्फ और सिर्फ टीम में ज़्यादा बेस्ट तो तभी होगी जब पहले बॉलिंग आए, क्योंकि ये डेथ में आएगी, और बैटिंग फर्स्ट पे तो आप तब लेना जब टॉप ऑर्डर से आप उम्मीद लगा रहे हो कि ये कोलैप्स होगा। Then उनके बाद और प्लेयर है जिसमें अमनजोत, संजीव, हुमेरा, साइका, ये तो कुछ काम की प्लेयर है नहीं, साइका फिर भी एक अच्छी प्लेयर है। बाकी उसके अलावा शबनम इस्माइल एक मस्ट नीडेड प्लेयर है जिनको टीम में आपको इंक्लूड करना ही करना है। Now guys अब हम चेक करते हैं बेंच के प्लेयरों को, तो वो आपके स्क्रीन के सामने है ही, चांसेस काफ़ी कम है कि कोई प्लेयर खेलने वाला है।
अब देखिए स्कोर कार्ड की तरफ चलते हैं। अमनजोत कौर और संजीवना संजना 42 और 24 ये पिछले मैच के, और एक ये हेली मैथ्यूज टॉप स्कोरर रही थी। और बॉलिंग में आप देखोगे हेली मैथ्यूज को एक विकेट मिला, पूजा को एक विकेट मिला, साइका को और शबनम इस्माइल को। अमेलिया कर ने दो ओवर किए थे और हेली मैथ्यूज ने दो ओवर किए थे। ये सेकंड लास्ट मैच है जिसमें अमेलिया कर 40 और वहीं पे 31 यासिका। बॉलिंग में हेली मैथ्यूज विकेट लेस थी, अमेलिया कर विकेट लेस थी और के बालाकृष्णन विकेट लेस थी। बाकी सारे प्लेयरों को विकेट मिला। Now guys अब हम चलते हैं अपने गिव अवे की तरफ। देखिए मैं आपको है ना इस मैच की कुछ टीम्स दूंगा जो ग्रैंड लीग में आपको यूज करनी है। बाकी अपडेटेड टीम ग्रैंड लीग की मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे, मोस्टली इंस्टा पे ही आनी चाहिए, बट अगर टेलीग्राम पे शेयर कर दूँ तो वहाँ भी कर सकता हूँ। अगर स्मॉल लीग खेला तो वो भी आपको अपडेट दे दूंगा। फिलहाल स्मॉल लीग का कोई काम है नहीं। ग्रैंड लीग की टीम आपको मैं वीडियो में भी दे रहा हूँ, जो आप लोग देख लेना। तीन चार टीम आपको दूंगा और रोटेशन भी बताऊंगा करना क्या है, और बाकी जो अपडेट्स होंगे इन्फॉर्म कर दूंगा। पहले एक बार के लिए मैं ये गिव अवे क्लियर कर देता हूँ। देखिए इस वीडियो में पाँच हज़ार का क्वेश्चन गिव अवे, जिसमें मैं आपसे चार क्वेश्चन पूछूंगा, चारों का सही आंसर अगर आप दे देते हो तो आप लोग पाँच हज़ार रुपये जीत जाओगे। उसके बाद मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा ईयरबड्स का, ठीक है। तो चार क्वेश्चन वही सेम है जो मैं हर वीडियो में करता हूँ। चार क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, इस मैच में सबसे ज़्यादा रन कौन बनाएगा, सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा, सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे और सबसे कम फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे। अगर आप इन चारों क्वेश्चन का सही आंसर प्रेडिक्ट कर देते हो तो मेरे भाई आप लोग पाँच हज़ार रुपये जीत जाओगे। उसके अलावा ईयरबड्स की गिव अवे की अगर मैं बात करता हूँ तो इस मैच में नेट सिवर ब्रंट जो कि मेरी कैप्टन रहेगी स्पेशली ग्रैंड लीग की टीमों की, पिछले मैच में फ्लॉप भी रही थी और अच्छी प्लेयर है जिस तरीके का विकेट है, तो नेट सिवर ब्रंट के कितने टोटल फैंटेसी पॉइंट होंगे, अगर आप इसका भी सही आंसर दे देते हो तो ये भी आप जीत जाओगे। तो ये दो गिव अवे जिसमें आपको पार्टिसिपेट करना है। Now guys grand league की टीम की मैं बात कर रहा था, तो जैसा मैंने आप लोगों को बोला या तो इंस्टा मोस्टली तो इंस्टाग्राम पे आनी चाहिए। तो आपको एक चीज़ मैं बोलूँगा, जो लोग इंस्टाग्राम यूज करते हैं आप जाना इंस्टाग्राम पे और ये यूजर नेम सर्च करना, double A D I L I K M. देखिए मैं आपको बता दूं बहुत सारी आईडी ऐसी है जो फेक है मेरे नाम से, जो पैसे भी लेते हैं। अगर आप इनको पैसे देते हो या आपकी खुद की गलती है, मेरी तरफ से कोई पैसे या कोई पेड टीम नहीं दी जाती है। इस यूजर नेम को जब आप सर्च करोगे तो इंस्टाग्राम पे ब्लू टिक नाम से, ब्लू टिक लगा हुआ है मेरी आईडी में, जो मेरे नाम से आईडी है, तो आप उसको फॉलो करना। मैं मेरी क्या है अकाउंट प्राइवेट है, तो मैं जैसे ही फॉलो करोगे मैं रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करूंगा। ट्राई करना कि डेडलाइन से पहले रिक्वेस्ट आ जाए, क्योंकि डेडलाइन के बाद मेरा फोकस टीम बनाने में होगा। तो ये रिक्वेस्ट भी है मेरी, क्योंकि बहुत सारे लोग फिर बाद में टेलीग्राम पे मैसेज करते हैं कि भाई आपने हमने रिक्वेस्ट भेज दी, आप एक्सेप्ट कर लो, यार मेरे पास टीम बनाने का टाइम ज़्यादा चाहिए मेरे को, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान देना। बाकी फ़िलहाल के लिए आपको एक काम जरूर बोलूँगा, टेलीग्राम से तो ज्वाइन हो ही जाना, हो सकता है इंस्टा पे टीम ना आके टेलीग्राम पे आ जाए, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ज्वाइन कर लेना। चलिए फिलहाल के लिए, और हाँ याद दिला दूँ, सब्सक्राइब कर लेना यार, पाँच लाख सब्सक्राइबर्स में शायद 500 मेंबर्स लेफ्ट हैं, 500 सब्सक्राइबर्स की कमी है, तो सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो कर लेना, अगर नहीं किया है तो ठीक है। अब देखिए मैं आपको स्मॉल लीग का तो जैसा मैंने आपको बोल दिया, मैं मना ही कर चुका हूं आपको, तो मैं आप लोगों को इस मैच की चार ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस दे रहा हूं और रोटेशन भी आपको बताता हूं कि किस तरीके से आपको क्या करना है इस मैच के अंदर, ठीक है। सो, जैसा देखिए सबसे पहले हम टीम वन बनाएंगे ग्रैंड लीग के लिए। देखिए ग्रैंड लीग जीतने में ना ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी आपको, वही जो स्मॉल लीग की टीम होती है उसी में एक दो रोटेशन करना है आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए एलिसा हेली, यासिका भाटिया, बैटिंग में हरमनप्रीत कौर और ऑलराउंडर सेक्शन में Harris Matthews, Nat Sciver Brunt, Amelia Kerr, Athapaththu, Deepti Sharma और बॉलिंग में एक्लिस्टन और शबनम इस्माइल। अब ये जो आप टीम देख रहे हो ना, ये ग्रैंड लीग की भी टीम है और स्मॉल लीग की भी टीम है। बस ग्रैंड लीग में रोटेशन क्या करना है, जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए आप उम्मीद लगा रहे हो कि जैसे पावर प्ले में चमारी अट्टापट्टू आएंगी, है ना, और चमारी अट्टापट्टू क्यों आएंगी, यासिका भाटिया को आउट करने के लिए। अब अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आप चमारी अट्टापट्टू को आपने कर दिया कैप्टन, ठीक है। अगर आपने कैप्टन किया तो आप क्या उम्मीद लगा रहे हो कि यासिका भाटिया को आउट करेंगी, तो अब डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, यासिका भाटिया को ड्रॉप कर सकते हो और ड्रॉप करके कोई अनदर प्लेयर को टीम में इंक्लूड कर सकते हो। ये लॉजिक है ना टीम के अंदर। तो जैसे कि इस, आप इसने आप इसके विकेट से इनको पॉइंट मिलेंगे ही, तो कैप्टन ये हो गई और फिर ये और भी तो ओवर करेंगे ना। जैसे एक विकेट मिल जाता है तो कॉन्फिडेंस का लेवल वैसे ही बढ़ जाता है। तो जैसे इसको कैप्टन करके आपने वीसी कर दिया है, ये क्या नाम है, नेट सीवर ब्रंट को, और बची एक प्लेयर, जैसे अगर ये क्या नाम है इसकी पहले बॉलिंग आती यूपी वॉरियर्स की, तो फॉर एग्जांपल के लिए आपने अंजलि सरवानी या राजेश्वरी गायकवाड़ को ले लिया। मतलब एक दो यही रोटेशन होंगे, आपको ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं आएगी। अभी जो आप ये टीम देख रहे हो ना, अभी देखिए मैं आपको ये टीम आपको स्क्रीन पे दिख रही है ना, कैप्टन हटा देना कि जो अट्टापट्टू है नॉर्मल प्लेयर है। इस टीम के आठ से नौ प्लेयर ड्रीम टीम में लगभग फिक्स है और ये वुमेन्स आईपीएल के मोस्ट ऑफ द मैच में हुआ भी है। तो बस एक दो प्लेयरों का रोटेशन होता है और कुछ नहीं होता है। अब जैसे मेरी ये टीम है फिलहाल के लिए सबसे सेफ और सबसे बेस्ट टीम है, अभी नॉर्मली मैं बोलूँ ना, और ये स्मॉल लीग की भी बेस्ट टीम है टेन वन के लिए। जैसे कैप्टन मैंने नेट सीवर ब्रंट सेफ चॉइस की बात कर रहा हूँ और वीसी मैंने अमेलिया कर को कर दिया, समझ रहे हो। अब जैसे चलो मैं ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन आपको चार कॉम्बिनेशन दे ही देता हूँ जो मैं पर्सनली यूज करने वाला हूँ। देखिए शबनम इस्माइल को भी हटा देना, मैं जो भी ये जो भी आपकी स्क्रीन के सामने टीम है ये वो टीम है जिसमें मैंने यूपी वॉरियर्स की पहले बॉलिंग एक्सपेक्ट की है और दिल्ली की टीम के जो ये बॉलर्स है इनसे विकेट एक्सपेक्ट किए, और मैंने एक्सपेक्ट किया है कि ये जो मैच है ना ये लगभग ओपनर प्लेयर जिता देंगे दिल्ली की टीम को, समझ रहे हो। तो यानी कि मेरी टीम में अगर ओपनर प्लेयर ने दिल्ली की टीम को जिता दिया और इन्होंने विकेट्स निकाले तो कंफर्म ग्रैंड लीग आने वाली है।
अब आप बोलोगे यार ओपनर प्लेयर जिताएंगे तो नवगिरे कहाँ है, तो आप ये चेंज भी कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हरमन को हटाया और नवगिरे को आपने ले लिया, ये चेंज भी आप कर सकते हो आराम से, ठीक है। चलो आप एक बार एक काम करो, इस टीम को सेव कर लो, ये मेरी पहली टीम हो गई। उसके अलावा दो टी, तीन टीम और देता हूँ। अब तीन टीम में जैसा ऐसा जरूरी तो नहीं है ना कि यूपी की टीम पहले ही बॉलिंग करे, मुंबई भी तो कर सकती है। तो अब एक टीम में बनाता हूँ मुंबई की विनिंग के बेस पे, और शॉफी इक्लिस्टन विकेट टेकर नेचर की बॉलर है, इनको जरूर लेना। देखिए हैरिस मैथ्यूज, नेट सिवरब्रंट, अमेलिया कर, चमारी अट्टापट्टू और दीप्ति शर्मा। देखिए अगर आप चाहो तो इक्लेस्टन को हटा के दीप्ति को भी ले लेना, क्योंकि आप वन साइडेड विनिंग करवा रहे हो, टेन मतलब ओपनर से पूरा गेम चेंज करवा रहे हो, ठीक है। जैसे हरमन को हरमन को आप हटाए कोई दिक्कत नहीं, हटाओगे तो भी दिक्कत नहीं है, लोगे तो भी दिक्कत नहीं है। जैसे ये टीम आपके स्क्रीन के सामने, मैं अब क्योंकि मुंबई की फेवर में टीम बना रहा हूँ तो मैंने उनके ही प्लेयर इंक्लूड किए। जैसे अभी आपने एक टीम सेव की थी, ये दूसरी टीम है। इसमें आप क्या करोगे, इसमें आप ये करोगे कि कैप्टनसी आपने दे दी यहाँ पे अपनी आ, ने क्या नाम है अपनी ओपनर का है हेली मैथ्यूज को और वाइस कैप्टन यासिका भाटिया को। ये मेरी दूसरी टीम हो गई। एक टीम आपको और दिखाता हूँ जो बैलेंस टीम है। बैलेंस टीम में जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए पूजा को हटाओ, पूजा को ले लो, शॉफी इक्लिस्टन को ले लो, क्योंकि कई बार क्या होता है मुंबई की टीम जैसे बॉलिंग करती है तो साइका इशाक के ओवर ही नहीं आते पूरे, तो उस केस में क्या है साइका इशाक फ्लॉप चली जाती है और इक्लेस्टन जैसी प्लेयर चाहे मुंबई की टीम जीते भी ना तभी इक्लेस्टन विकेट तो ले सकती है ना, इक्लेस्टन एक विकेट टेकर है। तो उस केस में जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आपने कैप्टन तो दे दिया हेली मैथ्यूज को, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वीसी के लिए आप अमेलिया कर के साथ चले गए या नेट और ब्रंट के साथ चले गए, क्योंकि मान लो ऐसा भी तो हो सकता है ना कि एक विकेट जल्दी भी जा सकता है, यासिका जल्दी भी तो जा सकती है ना। और बस ये है कि यासिका हेली मैथ्यूज से ज़्यादा पॉइंट दे दें, जैसे हेली मैथ्यूज दस रन पे चली गई, वो बारह रन पे चली गई, तो इस तरीके से ज़्यादा पॉइंट हो सकते हैं ना। तो ये मेरी तीसरी टीम है जो ग्रैंड लीग में आपको यूज करनी है। उसके अलावा चौथी टीम की अगर मैं बात करता हूँ तो चौथी टीम में जैसे फॉर एग्जांपल क्योंकि ये बैटिंग पैराडाइज विकेट है, बैट्समैन यहाँ ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं, तो बैटिंग के विकेट के हिसाब से टीम बना लिया। मतलब जो मैं टीम बनाता हूँ ना प्योरली लॉजिकल वे में बनाता हूँ, थोड़ी रिस्की जरूर होती है क्योंकि मैं है ना जो टीम बनाता हूँ उसमें रिस्क लेके खेलता हूँ। रिस्की तो होती है उसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन बहुत बेस्ट होती है, ठीक है। जैसे नवगिरे को मैं इसलिए ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि नवगिरे कभी भी विकेट फेंक देती है, इसलिए मेरा इनको इन प्लेयरों को लेने का तो बिल्कुल मन ही नहीं करता है जो मतलब कभी भी विकेट फेंक देती है, ठीक है। जैसे ये टीम हो गई, बिल्कुल बढ़िया टीम है, कोई फॉल्ट नहीं इस टीम में। हाँ जैसे फॉर एग्जांपल, अच्छा ये टीम तो सेव स्मॉल लीग आ गई, क्लिस्टन को हटाओ, पूजा वास्त्राकर को लो, कैप्टनसी हेली मैथ्यूज बहुत बेस्ट है, और ये अपनी नेट और ब्रंट, ये तीसरी मेरी टीम है जो ग्रैंड लीग में आपको लगानी है, ध्यान रख के चलना। चौथी टीम की अगर मैं बात करता हूँ तो चौथी टीम में आपको ये करना है, यहाँ पे यासिका को हटाना है, बॉलिंग सेक्शन में इक्लेस्टन को लेना है, पूजा को केवल तब लेना जब पहले बॉलिंग आए, पहले बॉलिंग अगर दिल्ली ये यूपी की आती है तो सरवानी को ले लेना। तो मैंने पूजा वास्त्राकर को लिया हुआ है, कैप्टन नेट और ब्रंट और वाइस कैप्टन जैसे यहाँ पे चमारी अट्टापट्टू।
तो ये भी मेरी ग्रैंड लीग की टीम है जो भी आप लगा सकते हो। ये जो मैंने चार टीम्स आपको दी है ये प्योरली लॉजिकल वे की टीम है, थोड़ी रिस्की है बट कोई दिक्कत नहीं है, रिस्क लोगे तो ही ग्रैंड लीग जीतोगे। इन चार टीम्स को तो आप लगाना, बाकी और टीम्स में आपको या तो मोस्टली इंस्टा पे दे दूंगा या टेलीग्राम पे दे दूंगा। स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट होगा नहीं क्योंकि मैं इस मैच में केवल ग्रैंड लीग खेलने वाला हूँ। और ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स अगर मैं आपको बताऊं इस मैच का कोई ट्रम्प कार्ड है तो इस मैच का कोई ट्रम्प कार्ड प्लेयर नहीं है, लिटरली बता रहा हूँ, ऐसा कोई प्लेयर नहीं है जिसको मैं बोलूँ कि हाँ यार आप इसको ट्राई करना। बिल्कुल सेफ टीम से ग्रैंड लीग जीतोगे इस मैच में। बस थोड़ा सा हाँ ये ज़रूर बोलूँगा अगर पॉसिबल हो सके तो जितने भी ये प्लेयर देख रहे हो इनमें से एक प्लेयर सेलेक्ट कर लेना, एक प्लेयर सेलेक्ट कर लेना और पूरी टीम में उसी को कैप्टन बनाना। जैसे कि नेट सिवर ब्रंट है, आपको लगता है कि नेट सिवर ब्रंट ड्रीम इलेवन में सबसे ज़्यादा पॉइंट देगी, तो 20 की 20 टीम में नेट सिवर ब्रंट को कैप्टन करना, ये रिस्क बहुत बेस्ट है। अगर ये चलेगा ना, मैं ये नहीं कह रहा हूँ नेट सिवर ब्रंट को ही बनाना, जैसे कि आपको लगता है हैरिस अच्छी ऑप्शन है, हैरिस को बना दो, मैथ्यूज को बना दो, अमेलिया कर को बना दो, ये रिस्क है लेकिन बहुत बढ़िया रिवॉर्ड है इसमें। इसमें मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स ऐसे हैं जिन्होंने करोड़ों करोड़ों जीते हुए हैं, जो पहले से जुड़े हुए उनको ये चीज़ मालूम होगी। तो रिस्क ले सकते हो ग्रैंड लीग की टीमों में तो एटलीस्ट ले सकते हो, स्मॉल लीग में तो चलो फिर भी सेफ जाना बेस्ट होता है, लेकिन मतलब उसमें भी थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ता है, लेकिन इतना नहीं। तो ग्रैंड लीग में आप ये ट्राई कर सकते हो, है ना, मतलब ऑल टीम में एक ही कैप्टन। बाकी मेरे अपडेट्स आपको मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर लेना। और फिर उसके अलावा और जो मैचेस आएंगे अच्छे मैं वो आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।